बीपीएससी शिक्षक भर्ती को लेकर के काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर हमारे पास स्नातक की या बीएड की या डीएलएड की सर्टिफिकेट नहीं है तो हम क्या करें, वहाँ पर क्या हम मार्कशीट या प्रोविजनल CERTIFICATE UPLOAD कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो वही जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं दे रहा हूँ। वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा। तो देखिए, जब आप फॉर्म भरने के बाद फीस पेमेंट करते हैं और इसके बाद जब फाइनल सबमिशन की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर ये कॉलम आपको देखने को मिलते हैं, जहाँ पर आपको ग्रेजुएशन के या पोस्ट ग्रेजुएशन के या फिर बीएड के आपको वहाँ पर मार्क्स भी डालने हैं और साथ में सर्टिफिकेट भी अपलोड करना है। तो यहाँ पर देखिए, वैसे लिखा तो सर्टिफिकेट है, तो अगर आपके पास ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट यानी डिग्री नहीं है या बीएड की यहाँ पर डिग्री नहीं है, पीजी की डिग्री नहीं है, उस केस में मार्कशीट तो आपके पास है ही, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर मार्कशीट के अनुसार अपना एक कॉलम सारे भरेंगे और उसी मार्कशीट की आप यहाँ पर सर्टिफिकेट अपलोड कर, मार्कशीट की मतलब पीडीएफ अपलोड कर दीजिए। सर्टिफिकेट नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं होगी यहाँ पर, क्योंकि जो चीज़ें आप इस कॉलम में भर रहे हैं वही चीज़ आपकी सर्टिफिकेट मार्कशीट में शो कर रही है, तो उसमें दिक्कत कोई नहीं होनी है। इसी तरीके से जो लोग पीजी के बेस पर बीएड किए हुए हैं तो वो लोग यहाँ पर फॉर्म भर सकते, अपना डिटेल दे सकते हैं और पीजी की मार्कशीट अपलोड कर सकते हैं। बाकी जो लोग पीजीटी का फॉर्म भर रहे हैं तो उनको तो करना ही करना है, ठीक है। इसी तरीके से बीएड में भी जो डिटेल्स आप यहाँ पर भरेंगे वहाँ पर आप सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको प्रेफरेंस जो देना है वो सर्टिफिकेट को देना है, डिग्री को देना है। अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है उस केस में बिल्कुल आप मार्कशीट अपलोड कर सकते हैं, इसमें किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, कुछ लोग प्रोविजनल के बारे में भी पूछ रहे हैं, तो आप चाहें तो प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी अपलोड कर सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल है कि प्रोविजनल सर्टिफिकेट ये देख लेना छः महीने तक I think valid होता है। आपके प्रोविजनल में वो चीज़ हो सकता है लिखा भी हो कि छः महीने तक वैलिड हो, तो अगर आपका पुराना कोई प्रोविजनल सर्टिफिकेट रखा है तो उसको मत अपलोड करिएगा, ठीक है। आप अगर नया बनवा सकते हो तो बनवा लीजिए, नहीं तो सिंपल सा मार्कशीट अपलोड कर दीजिए, जहाँ पर कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। बिल्कुल ये आपका वैलिड होगा, चाहे सर्टिफिकेट अपलोड करो या मार्कशीट अपलोड करो, ठीक है। इसी तरीके से जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो यहाँ पर इस कॉलम में देखिए आपको सीटेट की सर्टिफिकेट अपलोड करनी है, तो यहाँ पर सीटेट का सर्टिफिकेट नहीं है तब भी आप मार्कशीट अपलोड कर सकते हैं। आप लोग जानते हो कि सीटेट के हिसाब से नब्बे नंबर पर अभ्यर्थी क्वालिफाई होता है, ठीक है। तो नब्बे नंबर जब क्वालिफाई होंगे तो आपके पास मार्कशीट सर्टिफिकेट दोनों होंगे। लेकिन बिहार शिक्षक भर्ती में जो है पचास परसेंट वाले रिजर्व कैटेगरी के छात्रों को भी क्वालिफाई माना गया है। शिक्षक भर्ती में फॉर्म भर सकते हैं जो स्पेशल कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। यानी पचहत्तर नंबर पर भी जो पीएच कैंडिडेट है बिहार के वो वहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। तो इस केस में पचहत्तर नंबर पर तो आपको जो सीबीएसई है वो सर्टिफिकेट देगा नहीं, तो उस केस में अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है सीटेट की, मार्कशीट आप लोग अपलोड करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं और बिल्कुल आपका वो वैलिड होगा, ठीक है। तो उम्मीद करूँगा वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।